आज बजेट सत्र का प्रारम हो रहा है, मैं आप सभी का और देश भर के सभी आदरनिय सांसदों का इस बजेट सत्र में स्वागत करता हूँ आज की वैश्विक परिस्थिती में भारत के लिए बहुत अउसर मौझूद है ये बजेट सत्र विश्व में सिर्फ भारत की आर्थिक प्रगती, भारत में वैक्सिनेशन का अभियान, भारत की अपनी खोजी हुई वैक्सिन, पूरी दुनिया में एक विश्वास पैदा कर रही है इस बजेट सत्र में भी हम सांसदों की बात्तितें, हम सांसदों के चर्चा के मुद्दे, खुले मन से की गई चर्चा, वैश्विक प्रभाव का एक महत्वकूर्ण, अवसर बन सकती है। मैं आशा करता हूँ कि सभी आदर्णिय सांसद, सभी राजनितिक दल, खुले मन से उत्तम चर्चा करके देश को प्रगती के रास्ते पर ले जाने में, उसमें गती लाने में अवश्य मदद रुप होंगे। ये बात सही हैं कि बार-बार चुनाव के कारण सत्र भी प्रभावित होते हैं, चर्चाएं भी प्रभावित होती हैं। लेकिन मैं सभी आदर्णिय सांसदों से प्रार्थना करूँगा, कि चुनाव अपनी जगा पे हैं, वो चलते रहेंगे, लेकिन हम सदन में ये बजेट सत्र एक प्रकार से पूरे वर्ष भर का खाका खीरता है। और इसलिए बहुत महत्वपुण होता है। हम पूरी प्रतिवद्धता के साथ इस बजेट सत्र को जितना ज्यादा फलदाई बनाएंगे, आना वाला पुरा वर्ष हमें नई आर्थी कुंचाईयों पर ले जाने के लिए भी एक बहुत बड़ा आउसर बनेगा। मुक्त चर्चा हो, मननिय चर्चा हो, मानविय सम्वेदनाओं से भरी हुई चर्चा हो, अच्छे मकसद से चर्चा हो, इसी अपेक्षा के साथ आप सब का बहुत बहुत धन्यवाद। कि अप बहुत बड़ा आप बहुत बड़ा हो,